नमस्ते दोस्तों फूर्स प्राय में आपका स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं गोबी मेंचुरियन तो चलिए शुरू करते हैं गोबी मेंचुरियन बनाने के लिए क्या-क्या चीज़े चाहिए देखते हैं यह हमने लिया है दो कप गोबी, गोबी को हमने लंबा लंबा काटा है, आधा कप कॉन फ्लाल, मैदा, अध्रम लसुन पेस्ट, हरी मीर्च पेस्ट, काली मीर्च पाउडर, चिली सॉस, सोया सॉस, छीनी, नमक, तेल, चलिय बनाते है गोबी मंचुरियन, सबसे पहले हम गोबी को हमने एकड़ पतला काटा है, लंबा लंबा, दो चोटे चमाच अध्रक लसुन की पेस्ट, एक चोटा चमाच हरी मीर्च की पेस्ट, एक चमाच चिली पेस्ट, एक चमाच सोया सॉस, थोड़ी सी शक्कल, टेस्ट की हिसाब से नमक, एक चमाच काली मीच पाउडर, ये सारी चीजों को सबसे पहले हम अच्छे से मिक्स करेंगे, अब इसके अंदर हम डालेंगे आजा खब कॉन फ्लाल, और साथ चोटे चमाच मेदा, अब इस सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे, हमने सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर दिया है, अब इसके हम बनाएंगे मंचूरियन और इसे डिफ्राय करेंगे, तेल को पहले से गरम होने के लिए रख दिया था, अब इसके अंदर हम डालेंगे मंचूरियन, अब हम सारी मंचूरियन को मिडियम फ्लेम पे डिफ्राय करेंगे ब्राउन होने तक, मंचूरियन अच्छे से क्रिस्पी हो चुके है, अब इसे हम बाहर निकालेंगे, हमारे क्रिस्पी मंचूरियन अब तयार है, आप इसे खाईए शेजवान चतनी के साथ, अगर आपको शेजवान चतनी के रेसिपी चाहिए तो आपके राइट हैंड पे आई बटन होगा उसे क्लिक कीजिए, अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो जरूर ट्राइ करें, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, तो अगले बार मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए जाए हिन वंदे मत तो, करेंगे जाए हुआ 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 है